नमस्कार दोस्तो मेरे यूटूब चनल अब कर बहुत बहुत सवागत है दोस्तो मैं अभी जिंदल पावर प्लाइंट तम्नार में हूँ और हम लोग जाने वाले हैं टेक्निकल कॉंक्लियों में जो की प्लाइंट के अंदर में जेपील डेक के ऑगेजन पर रखा गया है तो अभी रास्ते में बस पहुचने वाले हैं प्लाइंट के अंदर ही अभी जा रहे हैं यह 3400 मेडावाट का यह पावर प्लाइंट है आप देख सकते हैं कितना साफ स्वक्च यह प्लाइंट बहुत ही सुन्दर लगता है और अम लोग बस पहुचने वाले हैं टेक्निकल कॉ यह जो बड़ी बड़ी कंपनियां आई हुई है डैकिन सिग्मा एबीबी सैंडवीक यह सारी कंपनियां पर आए हुई है अब चलते हैं लोग आगे क्यों यह रहा राइट सैड में जहां पर टेक्निकल कॉन क्लियों होने वाला है और लेफ सैड में जो दिखर आपको यह जिन्दल का गेस्ट हाउस है गेस्ट होस्तू जहां पर नमीन जिलन सर आकर ही स्टेक करते हैं प्लाइट में आते हैं तो अब हम लोग चलते हैं अंदर क्यों देखते हैं क्या मॉल है अंदर का वेलकम टू कॉन्खलेफ जिन्दल पावर लिमिटेड अगे हम लोग अंदर अब हम चलते हैं अंदर के और देखते हैं कि क्या है अंदर बहुत खाली खाली सा लग रहा है क्योंकि हमने बहुत पहले आ गया थे वीडियो बनाने की चंकर पर यह अपने काम का चीज इस पेसल ब्लास्ट इमिटेट कर यह आपा इस्टार लगा हुआ है एक बहुत अच् ब्लास्टिंग टेकनिक के तो यह मताया जिसमें न कोई बारूत का याँ ये याजाता है नहीं कोई और कई मीक्ट पर्मिश्टो सेरलं के चाह 1700 के तो बीडियो को एकजिट च्रुक्षवी हो इकडम यह सेफ ब्लास्टिंग हो बेंग को बताया बहुत ही सेफ दिशत बनान पगल में डैन है और दॉस्ट नीचे में ब्लासिंग की जा रही है बहुत ही जबर्दस नई टेक्निक लाए गया है सब्सक्राइब के तरफ से देखके बहुत ही मजा आ गया मेरेको तो यह चीज़ कुछ नहीं दिखने मिला और यह है गैन्वेल का इंस्टॉल लगा हुआ जहां पर यह हाइवल माइनर के बारे में बता जा रहा था जहां सार्दा में जो भी चल लगी है उसी बारे में बता ज स्टॉल लगा हुआ है जो कंप्लेट ब्लास्टिंग प्राइट कराती है इलेक्ट्वानिक ब्लास्टिंग सिस्टेम की इतनी भी समाने है सब यहां पर रखी है अब डेटनेटर नो नेल दोस्तों ऐसी बगल में इस्टॉल लगी वी थी करम सेप्टी प्राइवेट वीडियो स्टॉट करके आपको दिखा रहा हूं अब देख सकते हैं दोस्तों अब वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना भूले मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहा हूंगा तब तक के लिए बाए टेक केर थाइंक्य कर दो